तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study for GK में। और आज के इस वीडियो में जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, science का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट कवर करेंगे इस वीडियो में। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो आपको हेल्पफुल लगता तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें चैनल को। ओके, और चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं। आप जैसा कि टॉपिक देख पा रहे होंगे, मानव जनित रोगों का टेस्ट। देखिए, टेस्ट किया जाता है जो मानव में रोग होते हैं और मानव में जो डिसीज़ होती हैं, अगर बात की जाए तो उसमें जो जो टेस्ट में जो किट यूज की जाती है उनसे संबंधित महत्वपूर्ण फैक्टों की चर्चा करेंगे इस वीडियो में। ओके, चलिए तो सबसे पहले बात कर लेते हैं टीबी। टीबी की अगर बात की जाए दोस्तों तो आप लोग याद रखिएगा टीबी ट्यूबरक्लोसिस इसका फुल फॉर्म होता है। और टीबी जो होता है इसके लिए कौन सा टेस्ट यूज किया जाता है, तो आप याद रखिएगा टीबी के लिए मॉन्टेक्स टेस्ट। कौन सा टेस्ट हो जाता है, अगर टीबी किसी व्यक्ति को है या नहीं है ये क्लियर हमको करना होता तो मॉन्टेक्स टेस्ट करते हैं दोस्तों। ओके, चलिए बात कर लेते हैं सेकेंड में टाइफाइड। टाइफाइड की अगर बात की जाए तो टाइफाइड जो होता है, टाइफाइड विडाल टेस्ट। टाइफाइड की अगर है या किसी व्यक्ति को या नहीं है उसके लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है दोस्तों, तो आप लोगों को याद रखना होगा विडाल टेस्ट किया जाता है। कौन सा टेस्ट किया जाता है, विडाल टेस्ट। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो अगर प्लेग, कौन सा है प्लेग। प्लेग की अगर बात की जाए तो आप लोग याद रखिएगा जैसे काली मौत के नाम से भी जाना जाता है। और ये प्लेग बीमारी किसी पर्सन को है, है या नहीं है, इस चीज़ को क्लियर करने के लिए आपको टेस्ट कराना होगा कौन सा, बेसन स्टेन। आप लोग याद रखिएगा, नाम आप लोगों को याद रखना होगा बेसन स्टेन टेस्ट। इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए आप। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट, मलेरिया। मलेरिया की अगर बात की जाए तो मलेरिया आप लोगों ने काफ़ी बार टेस्ट कराया होगा मलेरिया का। तो मलेरिया के टेस्ट का नाम होता है रैपिड डायग्नोसिस टेस्ट। ओके, तो आप लोगों को नाम याद रखना होगा, काफ़ी लंबा नाम है, एक से दो बार वीडियो को जरूर देखिएगा, क्लियर हो जाएंगी सारी चीज़ें। ओके, तो मलेरिया के टेस्ट का नाम क्या है दोस्तों, रैपिड डायग्नोसिस टेस्ट। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम एड्स। एड्स काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, इससे एग्जाम में फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है कभी कभी। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एड्स। एड्स की जांच करने के लिए कौन से टेस्ट का यूज किया जाता है, तो आप याद रखिएगा alisatest. कौन सा टेस्ट होता है दोस्तों, alisatest. एलिसा की अगर फुल फॉर्म की बात की जाए तो आप लोगों को याद रखना होगा दोस्तों, ये है आपका enzyme linked immuno sorbent assay. Okay, तो नाम आप फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में। ओके, वीडियो शॉर्ट ही है। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। देखिए कोरोना, आरटीपीसीआर आप सभी लोगों ने करवाया होगा आरटीपीसीआर टेस्ट। तो आरटीपीसीआर जो टेस्ट है ये काफ़ी लोग परिचित होंगे इससे। कोरोना ये किसकी जांच के लिए किया जाता है दोस्तों, कोरोना की जांच के लिए। कोरोना की अगर जांच के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है दोस्तों, पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में, तो राइट आंसर करिएगा आप, आरटीपीसीआर जो होता है कोविड की जांच के लिए होता है दोस्तों। ओके, चलिए इसके आरटीपीसीआर के फुल फॉर्म की अगर बात की जाए तो आरटीपीसीआर का फुल फॉर्म आप लोगों को याद रखना होगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, आप याद रखिएगा reverse transcription polymerase chain reaction. Okay, Reverse transcription polymerase chain reaction. आप लोगों को दो तीन बार बोलना होगा इसको वीडियो में ही, वीडियो में दो तीन बार बोलिएगा, ये याद हो जाएगा, काफ़ी लंबा है तो आप लोग रिवाइज करिएगा। Reverse transcription polymerase chain reaction. Okay, तो क्लियर हो गया होगा आप लोगों को यहाँ तक। चलिए, ये वीडियो का लास्ट फैक्ट था, तो अब मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए फैक्टों के साथ। ओके, चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।